बिहार के छपरा में दरोगा को दोडा दोडा कर पीटा गया जिहां चापे मारी करनी गई पुलीस टीम पर बालू माफियाओं ने हमला कर दिया बिहार में बालू माफियाओं ने पुलीस बाले को दिन में ही चांद तारे दिखा दिये भरी दुपहरी में बीच सड़क पर दोड़ा दोड़ा कर पुलीस वाले को पीटा गया बालू माफियाओं के सामने पुलीस वाले जान बचाने के लिए इधर उदर भागती न जराए बदमासों ने पुलीस वालों की ख़देड कर पिटाई कर दी हमले में गर्खा थाना धिच अमितेश कुमार और चालक जाविद अक्तर समेथ कुल आठ पुलीस कर्मियों को चोटे आई हैं आनन फानन में सब को छपरा के सदर अस्पताल में भरती कराया गया दरसल गर्खा थाना धिच दलबल के साथ बालू माफिया की और से किये जा रहे धंदे पर रोक लगाने और गिरहपतारी को लेकर चापे मारी करने अवतार नगर के आमी गाउं गए थे तभी बालू माफिया ने पुलीस की टीम पर हमला बोल दिया छपरा पुलीस के पास सूचना थी कि नैसनल हैवे पर बालू का धंधा किया जा रहा है इसके बाद पुलीस चापे मारी करने के लिए जा रही थी जैसे ही बालू माफियाओं को जानकारी मिली उन लोगों ने पुलीस पर लाठी डंडों से धावा बोल दिया और पुलीस बालों को दोड़ा दोड़ा कर पिटा गया इधर अवतार नगर पुलीस हमला मामले में कारवाई तेज कर दी गई है पुलीस कर्णियों की पिटाए का वीडियो वैरल होते ही दोसियों की पहचान की जा रही है सैक्डो अग्यात लोगों पर प्राथमी की दर्ज की गई है S.P. संतोस कुमार ने बताया कि इस मामले को पुलीस ने गंभीरता से लिया है और कानून हाथ में लेने वालों के खिलाब पुलीस मुकम्मल कारवाई करेगी